जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे बेंगलोर और चेन्नई के बीच में होने वाले आईपीएल के सबसे बड़े मैच की। दोस्तों सब लोगों को एक तरीके से वेट होती है कोहली और धोनी की आपस में भिड़ने की, है ना। और आपको वेट है ये देखने की कि Udcra की पिछली टीम ने क्या परफॉर्मेंस की, है ना। तो चलिए अभी दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए, जो टीम आपको दी गई थी मैं उस टीम की वजह से कितना विन किया। ये मेरी इन्वेस्टमेंट थी, ये मेरा प्रॉफिट आया है और ये मेरा प्रॉफिट आया है, है ना। ये विनिंग है टोटल और ये मेरा नेट प्रॉफिट है, है ना। अब देखिए दोस्तों, मैंने लगाए कितने थे, मुझे मिले कितने और मैं नेट में कितना कमा गया, है ना। अब आप कहोगे सर इतनी अच्छी टीम मिलती कहाँ पे है। सबसे पहले दोस्तों एक बात अपने माइंड में बिठा लीजिए, सौ, डेढ़ सौ, पाँच सौ वाले कॉन्टेस्ट लगाने से कुछ नहीं होगा, है ना। या तो ग्रैंड लीग में बीस टीमें लगाइए या फिर हेड टू हेड थोड़ा बड़ा खेलिए अगर प्रॉफिट कमाना है तो, है ना। अदरवाइज आपका फैंटेसी में कोई जगह नहीं है। ये देखो मैंने कितने कॉन्टेस्ट खेले हैं, fifty two hundred, fifty two hundred, rate बहुत कम है माई मास्टर इलेवन पे। ये देखो फिर से फिफ्टी टू हंड्रेड, फिर फिफ्टी टू हंड्रेड, फिर थर्टी फाइव, है ना। मतलब बहुत है यार, बहुत ज़्यादा है, जितने मर्जी आप देख लो ख़त्म नहीं होंगे। बहुत कॉन्टेस्ट मैंने ज्वाइन किए हैं, है ना। अब आप कहोगे सर इतनी अच्छी टीम मिलती कहाँ पे है। दोस्तों ये टीम आपको मिलती है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, है ना। टेलीग्राम के साथ जुड़ेंगे कैसे आप लोग दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में जाइए, ये पड़ा मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक, यहाँ पे जाके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको मेरी टीम मिलती है, यहाँ पे दस टीमें ग्रैंड लीग की भी मिलती है आपको। और ये रहा माई मास्टर इलेवन, जहाँ पे मैं इतना विन कर रहा हूँ, है ना। अब दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना, आप वीडियो देखने किस लिए आते हो, Udcra की आपको पिच Report मिलती है, प्राइम पिच Report मिलती है, है ना। कोई बात नहीं, प्राइम पिच Report आपको और भी बहुत मिलेंगी, है ना, आज भी मिलेगी। उससे पहले दोस्तों जल्दी से हमारे साथ जुड़िए, सब्सक्राइब करिए और जैसे ही ये बेल आइकन आपको दिखे ऑल पे क्लिक कर देना, ताकि ताकि दोस्तों आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आ सके। ये देखिए कमेंट आपके सामने है दोस्तों, फैंटेसी का मतलब, फैंटेसी का किंग मतलब Udcra, fantasy king मतलब Udcra, क्या बात है। अवेलेबल, ओहो हो, ओके ओके, मगाला अवेलेबल नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट प्रेडिक्शन इनफॉर्म की लिस्ट में आएगा क्या, वो देखेंगे दोस्तों, रुकिए अभी। संजू सैमसन एक मैच के बेस पर हम नहीं लगा सकते कि वो इनफॉर्म में आएगा, ठीक है। वो तब आता है जब कोई नहीं चलता, और बहुत कम ऐसा होता है कि बटलर ना चले। वो बटलर नहीं चला इस वजह से संजू सैमसन चल गया, है ना। अब चलते हैं दोस्तों देखने Royal Challengers versus Chennai Super Kings. तो सबसे पहले इनकी प्लेइंग इलेवन देखी जाएगी दोस्तों। थोड़ा सा स्पिनिंग को हेल्प करेगा ये और हाई स्कोरिंग राउंड होगा, एक सौ अस्सी के आसपास का स्कोर बनेगा। तो ये देखिए दोस्तों, विराट, फाफ, महिपाल लोमरोर, मैक्सवेल, और ज़्यादा कोई नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद सीएसके के बाद सीएसके की बात करें तो गायकवाड़, कॉनवे, रहाणे, मोइन, अपना अंबाती रायडू, बस यहाँ तक देखना है, ज़्यादा दुबे तक चले जाइए, इससे ज़्यादा नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो अब देखिए दोस्तों, इनका अगर बात किया जाए बेंगलुरु, है ना, साउथर्न दोनों पार्टीज घूम रही हैं, है ना, आपस में भिड़ेंगी। लेकिन जो चिन्ना स्वामी ग्राउंड है ना, वो थोड़ा सा अलग टाइप का ग्राउंड है, है ना। जो दो मैच यहाँ पे हुए हैं नाइट वाले, दिन के मैच की बात नहीं करेंगे, ये दिन वाला मैच है, इसकी बात नहीं करेंगे, यहाँ पे कंडीशंस अलग थी। हालांकि इस बार पिच भी नहीं यूज़ होगी, पुरानी वाली पिच यूज़ नहीं होगी। तो ये देखिए एकदम से स्कोर बिल्ड किया था, पहले इतना तेज़ी से नहीं चल रहा था, जहाँ पूरन ने आ गया तो कुछ और ही शुरू कर दिया था यहाँ से। तो यहाँ पे दोस्तों ये देखिए बेंगलोर और सुपर जायंट्स, तो टॉस विनिंग टीम तो बॉलिंग करेगी, ये तो बात श्योर है, क्योंकि विनिंग जो रेट है ना वो बहुत ज़्यादा है, है ना, इसलिए जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करेगी। कोहली का चला टॉप ऑर्डर, है ना, बेंगलोर का टॉप ऑर्डर चला, सिर्फ टॉप ऑर्डर चला, कोहली, डुप्लेसी, मैक्सवेल, जबकि दूसरी टीम की बारी आई तो केवल मिडिल ऑर्डर चला, स्टोइनिस, पूरन और नीचे थोड़ा सा बदोनी, है ना। आपने क्या चीज़ नोटिस की, एक टीम का टॉप ऑर्डर चल रहा है, दूसरी टीम का बॉटम ऑर्डर चल रहा है, है ना। वहीं अगर थोड़ा सा पीछे जाने की कोशिश कर, एक और मैच पीछे देखे तो ये रहा, यहाँ पे भी सेम दोस्तों, कोहली वाली टीम का क्या चल रहा है, टॉप ऑर्डर, और दूसरी टीम का मिडिल ऑर्डर। मिडिल ऑर्डर में भी एक ही बंदा चला, है ना। तो मतलब क्या है, बेंगलोर टीम का टॉप ऑर्डर चलेगा और दूसरी टीम का मिडिल ऑर्डर चलेगा, फिलहाल ये दिख रहा है, है ना, क्योंकि फॉर्म में तो ईशान किशन और रोहित शर्मा भी है, है ना। अब तो सूर्य कुमार यादव भी इन्फॉर्म हो चुके हैं, तो एक और बहुत बहुत बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि सूर्य कुमार यादव ये बंदा है जो मुंबई की टीम को आईपीएल जिता के जा सकता है। इतनी मतलब कि उसमें टैलेंट है, वो अकेला अपने दम पे टीम को लेके जा सकता है, अगर वो ऐसे ही फॉर्म में रहा तो, है ना। तिलक भी इनका तो फॉर्म में है, अब तो ईशान भी फॉर्म में आ चुका है, अब तो रोहित भी फॉर्म में आ चुका है, तो टीम तगड़ी है इनकी। और पिछले मैच में डेविड के भी कुछ छक्के देखने को मिले, है ना। खैर हमें मुंबई की बात नहीं करनी अभी। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं Udcra के स्टाइल में पिच Report बनाने, देखते हैं क्या कोई चेंजेस होंगे पिच Report में। चिन्ना स्वामी ग्राउंड बेंगलोर। तो सबसे पहले दोस्तों RCB का आपको टॉप ऑर्डर लेना है, क्यों? क्योंकि वो फॉर्म में है। ये देखो मैंने लिखा पड़ा है, RCB का आपको लेना है टॉप ऑर्डर, ठीक है। सीएसके का मिडिल ऑर्डर अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, जैसे कि मिडिल ऑर्डर में कौन है दोस्तों, अंबाती रायडू है, है ना, और शिवम दुबे भी कर रहे हैं बढ़िया। मोइन अली चलो अब तो टॉप ऑर्डर में, लेकिन ठीक ठाक प्रदर्शन दे रहे हैं वो भी। वैसे तो आपको कहेंगे सर फिर तो गायकवाड़ ने क्या गुनाह कर दिया, गायकवाड़ तो बहुत ही ज़्यादा प्राइम फॉर्म में चल रहा है, है ना। ऐसे तो फिर आप कॉनवे को भी बोलोगे, हाँ, लेकिन पिच Report हमें इजाज़त नहीं दे रही। पिच Report कह रही है मतलब सी एस के मतलब मिडिल ऑर्डर डायरेक्टली। उसके बाद टू डेथ पेसर्स आपको लेने हैं और स्पिनर लेना है चहल के बराबर का। तो चहल के बराबर तो फिर बेंगलोर के ग्राउंड में हसरंगा थोड़े बहुत हैं दोस्तों, हसरंगा कर लेंगे बेंगलोर की साइड से अभी, और दूसरी साइड से फिर अपना तीक्ष्णा, है ना, तीक्ष्णा कर सकते हैं दोस्तों। हालांकि मोइन अली और जड्डू के सामने थोड़ा सा छुप जाते हैं, क्योंकि मोइन अली और जड्डू थोड़ा सा बैटिंग में हमें हेल्प करते हैं, थोड़ा सा क्या बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं मोइन अली तो। उसके बाद RCB बॉलर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बताइए मैंने ये पॉइंट क्यों लिखा है दोस्तों, अगर चेन्नई का मिडिल ऑर्डर चलेगा तो यार टॉप ऑर्डर तो फ्लॉप होगा ना, तो उनकी विकेट्स कौन लेगा, RCB के बॉलर। मैंने चेन्नई का बॉलिंग लाइनअप इंपॉर्टेंट क्यों नहीं लिखा, क्योंकि चेन्नई का टॉप ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, और टॉप ऑर्डर चलेगा तो मिडिल ऑर्डर की बारी ही नहीं आएगी यार। थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, पिच Report ना चाहे छोटी है लेकिन बहुत कुछ आपको बता के जा रही है। फ़र्क केवल इतना है कि आप समझते कितना हो, है ना। अगर आप बढ़िया समझते हो तो ठीक है, नहीं तो फिर दोस्तों पिच Report आपके लिए चार लाइनें हैं सिर्फ। थोड़ा सा डिकोड करने की कोशिश करिए, पिच Report आपको समझा के रही है, है ना। अब आप कहेंगे सर इसके बेस पे ना एक प्राइम टीम बना के दिखाइए, ऐसे समझ नहीं आ रहा। ठीक है दोस्तों, तब तक एक लाइक तो कर दीजिए यार, एक लाइक नहीं किया तो। तो चलिए माई मास्टर इलेवन ओपन करते हैं। अब आप कहेंगे सर आप तो माई मास्टर इलेवन के बाप हो। दोस्तों <laughs> आप खुद देखिए ना, ऑफर इतने तगड़े भरे पड़े हैं, क्यों नहीं खेलेंगे हम यहाँ पे, क्यों नहीं खेलेंगे दोस्तों। ये देखिए फ्री में आपको आईफोन 14 है दोस्तों, सब कुछ मिल रहा है। फ्री लीग अगर आप खेलना चाहते हो फ्री लीग आप खेल सकते हो यहाँ पे। और इसके हेड टू हेड के रेट सबसे कम है दोस्तों, मतलब इतने कम हेड टू हेड के रेट मैंने कहीं नहीं देखे। पाँच रुपये कमीशन है ना, सोचिए यार थोड़ा सा, मतलब कि जहाँ सबसे कम कमीशन है ना आप उस ऐप पे खेलिए। मैं यहाँ पे खेलता हूँ, आप किसी और ऐप पे खेल सकते हो, मैं कोई रोकूंगा नहीं, लेकिन जहाँ पे आपके पैसे कम लगे हो प्रॉफिट ज़्यादा हो, केवल उस ऐप पे खेलिए। अब देखिए दोस्तों, अनुज रावत वैसे दोस्तों ओपनर है, लेकिन अब बहुत नीचे आ रहे हैं, बैटिंग कर रहे हैं, तो हम भी इनको नीचे कर देंगे, अपनी टीम में नहीं लेंगे। धोनी दोस्तों बहुत अच्छी फॉर्म में है, लेकिन ये भी नीचे बैटिंग करने आ रहे हैं, तो उस वजह से लोग नहीं ले रहे इनको। दिनेश कार्तिक भी थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर में पाँचवें छठे स्थान पे आ रहे हैं, तो विकेट कीपर फिर एक ही बचता है, इसको तो लेना ही पड़ेगा, है ना। फॉर्म होना ना होना मायने नहीं रखता, क्योंकि दूसरे प्लेयर्स की बैटिंग आने के बहुत कम चांस है। धोनी के हालांकि आएगी ज़रूर एक आधे ओवर के लिए, लेकिन छक्के की जगह फिर वो आउट भी हो सकते हैं, और इतनी कोई बड़ी इनिंग्स नहीं खेल के जा सकते, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा बीस पच्चीस रन मार देंगे, क्योंकि ओवर ही नहीं है तो बंदा क्या करेगा, है ना। तो गायकवाड़ तो आ चुका है। अब बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन में हमने क्या बोला है, चेन्नई का मिडल ऑर्डर, RCB का टॉप ऑर्डर। तो टॉप ऑर्डर है कोहली और फैफ, ये तो फिक्स है। वन डाउन पे है महिपाल लोमरौर, है ना, वन डाउन पे है महिपाल लोमरौर। उसके बाद है मैक्सवेल। बस ज़्यादा नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, चार प्लेयर ले लिए, हालांकि तीन ही लेने थे लेकिन हमने चार प्लेयर को लिया है।
उसके बाद दूसरी टीम का मिडिल ऑर्डर यानी कि गायकवाड़ का पत्ता साफ। अरे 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 इतना तगड़ा प्लेयर आपने बाहर कर दिया, मतलब 140, 94, 60 एक मैच में नहीं चला बेचारा टीम से बाहर। दोस्तों मैं उस वजह से बाहर नहीं कर रहा हूँ, मेरा रिकॉर्ड कह रहा है कि ये बाहर जाएगा तो मैं बाहर कर रहा हूँ, है ना। अब आप कहेंगे आप तो रहाणे भी बाहर कर दोगे। जी हाँ, मैं तो ऑलरेडी कर चुका हूँ। अरे यार ये गलत बात है, रहाणे भी बाहर कर दिया आपने, इतना इतना अच्छा प्लेयर बाहर कर दिया, ये तो परफॉर्म भी बढ़िया कर रहा है। दोस्तों मेरी मर्जी है ना, आप अपने अकॉर्डिंग टीम बनाओ, Udcra अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग बनाएंगे टीम। अब देखिए मिडिल ऑर्डर में इनका नाम आएगा मोइन अली का, है ना। जड्डू दोस्तों मिडिल ऑर्डर में फिर जड्डू की भी बैटिंग तो आएगी, तो जड्डू भी लेना पड़ेगा, है ना। तो फिर आपको एक बंदा बाहर करना पड़ेगा, रायडू आपको बाहर करना पड़ेगा। क्यों? हमें RCB का हसरंगा चाहिए बॉलिंग के लिहाज से, है ना। अगर आप चाहो तो हसरंगा को छोड़ सकते हो, फिर आपके पास तीन बॉलर्स का विकल्प बचेगा, है ना। एक तो आपका सिराज होगा, एक आपका पार्नल होगा, अरे बस सात हो चुके हैं, कोई बात नहीं, तो फिर एक दूसरी टीम का ले लेते हैं और क्या। तीक्ष्णा टाइप मैं पहले ही बोल चुका हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें एक टीम की कमी है, रायडू नहीं है इस टीम में। चाहे तो आप हसरंगा की जगह पे रायडू ले सकते हैं, ठीक है, ये डिसीज़न मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप हसरंगा की जगह पे रायडू ले सकते हो, है ना। दोस्तों प्राइम टीम है, एक लाइक और एक अच्छा सा सब्सक्राइब ज़रूर करिए, है ना। सब्सक्राइब जैसे ही आप करोगे ना, सब्सक्राइब कर बेल आइकन में टिक ज़रूर करना। मेरे टेलीग्राम जुड़िए, वहाँ पे आपको प्राइम टीम मिलेगी। सी वी सी कौन बनेगा? अरे विराट कोहली बनेगा दोस्तों। वी सी कौन बनेगा? अरे डुप्लेसी बने। अरे अरे दोनों एक ही टीम से सी वी सी बना दिए, वो भी ओपनर, दोनों ही ओपनर बना दिए, तो क्या होगा यार, मतलब प्लेयर अच्छे हैं तो मैंने बना दिए, है ना। आप बताइए, अगर परफॉर्म नहीं कर रहे तो मुझे बताइए, कर रहे हैं ना तो ठीक ही बनाए हैं। अब देखिए दोस्तों 47 वाला ज्वाइन करिए कॉन्टेस्ट, बहुत ज़रूरी है आपके लिए, है ना। देखो बोनस भी मिलता है, फ्री वाला भी खेल लीजिए यार। और हेड टू हेड भी ज्वाइन करिए दोस्तों, हेड टू हेड भी बहुत ज़रूरी है आपके लिए, हेड टू हेड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो चलिए दोस्तों वीडियो समाप्त करते हैं, धन्यवाद।